नमस्कार विध्यातियों, आशा हैं आप सभी सुष्थ होंगे और जैसे कि आपको वेधित है कि आपकी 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 आपक्षाएं प्रारम हैं अब पिछली कक्षा में हमने सूर्दास के पत प्रारम किये थे जिसके अंतरगत गोपियां उध्या से शिकायत करते हैं कि वे उनकी प्रेम को समझ नहीं पा रहे हैं और कहने को तो वो कृष्ण के पास हैं उसके बावजूत भी वो कृष्ण के प्रेम से अच्छूते हैं तो तो प्रिस्तुत पंक्तियों में गोपियां कहती हैं कि ही उध्यों हमारे मन की अभिलाशाएं हमारे मन में ही रहेगी अर्थात हमारे मन की बाते हमारे मन में ही दब कर रहेगी हम कृष्ण के समक्ष अपने प्रेम को प्रकट ही नहीं कर पाएं वे कहते हैं कि हमारे मन में ज तो अपने प्रेम को कृष्ण के समक्ष प्रकट ही नहीं कर पाई अवधी आधार आस आवन की तनमन विथा सही अवधी जिसका मतलब अता है समय अधार जिसका मतलब अता है आधार आवन यानि आगमन विथा विथा मतलब अता है व्यथा तो प्रस्तुत पंक्तियों में कोप मन पर सहाय अर्थात कृष्ण कब आएंगे यह सोच कर हमने बहुत सा समय निकाल दिया और अपने तन मन की व्यथा को हम सहती रही प्रतिक्षा रहित रही कि क्रिशन कब आएंगे लेकिन क्रिशन नहीं आए और अब इन्हें जोग संदेशनी सुनी बिरहनी बिरहनी का मतलब होता है वियोग सहने वाली बिरहनी का मतलब होता है वियोग में जलना यहां पे दही का मतलब है जलना जैसे कि धधकना होता है तो प्रस्तोत पंक्तियों में गोपया कहती हैं कि कृष्ण स्वैम नहीं आएं और उन्होंने तुम्से अर्थात उधाव तुमने आकर हमें जो योग का संदेश दिया है जिसे सुन सुनकर हमारी विरह विथा और भी भरक रहे है अर्थार तुम्हारा यह योग का संदेश हमारी विरह की अगनी में घीं का काम कर रहा है जिस प्रकार से हवन आदी में जब घीं डाला जाता है तो वह अगनी और अधिक धदक उठती है उसे प्रकार से गोपिया यहां कहना चाहती है कि हमारे प्रेम, हमारा जो कृष्ण के प्रत्ती प्रेम था लेकिन कृष्ण के जाने के बाद हम विरह में जल रहे थी उसमें तुम्हारे इस योग की संदेश ने घीं डालने का काम किया है हम तो पहले ही इतनी वियोगनी थी, विरह सहरे थी उस पर तुम्हें योग का उपदेश देखकर हमारी विरह की अगनी को और अधिक चला दिया है चाहती हुती गुहारी जितही ते, उत्ते धार बही रस्तुत गुहरी का मतलब होता है रक्षा करने के लिए पुकारना और जितही ते मतलब होता है जहां से और उत्त मतलब होता है उधर रस्तुत पंक्तियों में कूपिया कहना चाहती है कि हमने जिधर से यानि जिस ओर से पुकारना चाहती थी उसी ओर से योग की धारा भै गई अर्थात वो कहना चाती हैं कि हम श्रिक्रिश्ण को अपनी रक्षा के लिए पुकारना चाती थी किन्तु उन्होंने हमारी इस गुहार को हमारी इस व्यत्था की गुहार को सुना ही नहीं और प्रेम धारा के स्थान पर उन्होंने योग का संदेश बहा दिया अर्था जिससे हमें उम्मीद थी, जिससे हमने प्रेम किया था, उसमें प्रेम की धारा ना भाकर तुम्हारे द्वारा योग का संदेश भिजवा दिया सूर दास अब धीर धरह क्यों, मर जादा न लही यहाँ पे धीर का मतलब होता है धहरे, मरजादा का मतलब होता है मर्यादा या प्रतिष्ठा ना लही यानि ना रही रस्तुत पंक्ती में गोपिया कहती है कि बताओ उधाओ अब हम कैसे धहरे धारन करें अब हमारी कोई मर्यादा शेश नहीं रह गई है अर्थात वो यह कहना चाहती है कि जिस क्रिष्ठा की पती हमें प्रेम था उन्होंने ही मर्यादा का पालन नहीं किया है तो अब हम धहरे धारन क्यों करें तो प्रस्तुत पंक्त में गोपियों ने यह स्विकारा है कि उनके मन की अभिलाशा है उनके मन में रह गई और क्रिष्ठा की प्रती उनकी प्रेम की जो घहराई थी वो उसे प्रकट नहीं कर पाई तो चले अब हम इसमें जो जो विशेश है वो आपको बताते हैं जैसे कि आपको पताई है कि प्रस्तुत पत की जो भाशा है वो ब्रज भाशा है और इसका व्यांश में कृष्ण के प्रती गोपियों ने अपने प्रेम को प्रकट किया है अपने प्रेम की गहराई को उनोंने बताया है और सुनी-सुनी में जो शब्द हैं उसमें पुनरुक्ती प्रकाश अलंकार है आपको पता है कि जब वर्णों के अवरती होती है तो अनुप्राश अलंकार होता है और जब शब्दों के अवरती होती है तो पुन्रुक्ती अलंकार होता है और जैसा कि आप जानते हैं कि समस्थ पदों में गोपियां जो उधव की प्रति व्यंग वान कस रही है तो इस कारण यहां पर वक्रोक्ति अलंकार है। ब्रज भाषा जैसे कि आपको बताया ही गया है। और गोपिया उधव को संभूदित कर रही है। जिसके कारण यहां पर संभूद नात्मक शैली है। और पूरे पद में व्योग शिंगार रस है। अभी आपको रस पढ़ाए नहीं गये हैं। लेकिन जहां पर भी विरह की बात होती है। बिच्छो की बात होती है। वहां पर व्योग शिंगार रस होता है। अब इसके पर शाथ आपको कुछ अच्ञात्मक कारे दिये जाएगा। जिसमें कुछ प्रश्ण होंगे पत से संभंधित। जिसे आप अपनी सुविधा अनुसार किसी भी प्रकार किसी भी प्रिश्ट पर कर लीजेगा। धन्यवाद।